कोडरमा जिले के डेडिकेटेड कोविड अस्पताल की लापरवाही का आलम यह है कि जिस हॉल में कोविड मरीजों का इलाज किया जा रहा था, उसी हॉल में एक बुजुर्ग पुरुष का शव पड़ा हुआ है, जिसे देखने वाला कोई भी नहीं है। एक तरफ तो उपायुक्त जिले के अंदर कोविड अस्पताल की संख्या बढ़ा रहे हैं, तो दूसरी ओर लापरवाही की यह तस्वीर आपके सामने है। आइए आपको सुनाते हैं क्या कहते हैं उपायुक्त।
हमारा जो डिस्ट्रिक्ट है उसमें काफ़ी सफिशिएंट बेड है। जैसे कल हम लोगों ने लगभग 80 से 90 बेड हमारे DCHC Domchanch में है। कल हम लोगों ने 5 घंटे में एक डेडिकेटेड कोविड हेल्थ सेंटर शुरू करवाया था। उसमें कल 5 ऑक्सीजन के बेड थे, आज हमने उसको 20 कर दिए हैं 24 घंटा के अंदर। इसके अतिरिक्त आज हमने एक ओम हॉस्पिटल है जहाँ पे हम लोगों को ये सूचना मिली थी, उनके जो संचालक हैं उन्होंने बताया कि उनके डॉक्टर पॉजिटिव आ गए और उनके पास 16 ऐसे बेड है जहां पाइपलाइन से ऑक्सीजन की व्यवस्था अवेलेबल है। तो हमने अभी विजिट किया है और इसको हम अभी से इसको 16 बेड को हम लोग कोविड के लिए यूज़ करना शुरू कर रहे हैं। सफिशिएंट अभी हमारे पास बेड है और आने वाले दिन में भी हम लोग और इसको बेड बढ़ाएंगे। एक सप्ताह में हम लोगों ने टारगेट रखा है कि सदर अस्पताल में भी पाइपलाइन युक्त हम लोग 50 बेड शुरू करने जा रहे हैं। तो कोई दिक्कत नहीं है, हमारे सारे डॉक्टर्स, सारे पैरामेडिकल स्टाफ और सारे जो भी सफाई कर्मी से लेकर डेड बॉडी मैनेजमेंट तक के लोग हैं, काफ़ी चुस्त और संवेदनशीलता से इस कोविड के टाइम पे काम कर रहे हैं। और हम लोगों को भरोसा है कि आने वाले दिन में भी अगर पेशेंट बढ़ते भी है तो हमारे यहाँ बेड की कोई दिक्कत नहीं।
सर, फिलहाल जिले की क्या?
पॉजिटिव केसेस तो सिर्फ ज़िले में नहीं, पूरे राज्य में और पूरे देश में आ रहे हैं। और अभी स्थिति सिर्फ कोडरमा की नहीं, पूरे देश में चिंताजनक है। लेकिन पैनिक होने वाला सिचुएशन हमारे डिस्ट्रिक्ट में तो नहीं है। सिर्फ हम लोगों को यही अपील करेंगे कि जो लोग होम आइसोलेशन में हैं, हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि उनको 24 घंटा के अंदर होम आइसोलेशन का मेडिकल का किट उनके घर पे दिया जा रहा है। वो लोग चिकित्सक से सलाह लेके वो दवाइयाँ समय पे खाएं और अगर अपना ऑक्सीजन सैचुरेशन 94 से नीचे आता है तो हमारे जो सेंटर्स हैं कोविड के वहाँ पे संपर्क करें। और जिनको ऑक्सीजन बेड की आवश्यकता ना हो, ऐसे कई सारे लोग घर पे रह के भी तंदुरुस्त हो रहे हैं। तो लोगों से अपील है कि जो सरकार के स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को लेके भी और कोविड के संक्रमण को लेके भी जो कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर के लिए गाइडलाइंस जारी हुए हैं उसका लोग पालन करें और प्रशासन को सहयोग करें।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।